पहला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य के किस जिले में राज्य का सबसे बड़ा दुग्ध शीतलन केंद्र स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी राजस्थान राज्य के जयपुर जिले में राजस्थान राज्य का सबसे बड़ा दुग्ध शीतलन केंद्र स्थित है। कहाँ पर है? जयपुर जिले में। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, कौन सा राज्य 10 गीगावाट सौर क्षमता को पार करने वाला पहला राज्य बना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, मेरकॉम के इंडिया सोलर प्रोजेक्ट ट्रैकर के अनुसार राजस्थान राज्य है जो देश का पहला राज्य बना है जिसने बड़े पैमाने पर 10 गीगावाट सौर क्षमता को पार करने वाला पहला राज्य बना है। कौन सा राज्य 10 गीगावाट सौर क्षमता को पार करने वाला राज्य बना है? राजस्थान राज्य। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में किन देशों को मलेरिया मुक्त प्रमाणित किया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन है जिन्होंने अजरबैजान और ताजिकिस्तान देश हैं जिन देशों को मलेरिया मुक्त प्रमाणित किया है। और दोस्तों आपको बता दें कि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना है जो 7 अप्रैल 1948 को हुई थी, जिसका मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। और डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान में एक सौ चौरानवे देश हैं जो सदस्य देश हैं और दो अन्य देश हैं जो संबद्ध सदस्य देश हैं। तो दोस्तों हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन है जिन्होंने अजरबैजान और ताजिकिस्तान देश हैं जिनको मलेरिया मुक्त देश घोषित किया है। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, राजस्थान साहित्य अकादमी वर्ष 2022-23 का अमृत सम्मान कितने व्यक्तियों को दिया गया, दिया जाएगा? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है डी, राजस्थान साहित्य अकादमी वर्ष 2022-23 का अमृत सम्मान है जो 8 व्यक्तियों को दिया जाएगा। अगला नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में जनवरी 2023 को किस शहर में शहरी जल संवर्धन योजना का शिलान्यास किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, हाल ही में जनवरी 2023 को राजस्थान के जयपुर शहर में शहरी जल संवर्धन योजना का शिलान्यास है वो किया गया है। किस शहर में? जयपुर शहर में। और कौन सी योजना का? शहरी जल संवर्धन योजना का शिलान्यास किया गया है। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन है, राजस्थान में राजनीतिक एकीकरण की प्रक्रिया किस वर्ष शुरू हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान में राजनीतिक एकीकरण की प्रक्रिया है जो साल 1948 में शुरू हुई थी। अगला सातवां क्वेश्चन है, कितने रजवाड़ा एवं क्षेत्रीय राज्यों के एकीकरण से राजस्थान राज्य की स्थापना की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान के 19 रजवाड़े व क्षेत्रीय राज्यों के एकीकरण से राजस्थान राज्य की स्थापना है वो साल 1956 में की गई थी।
नेक्स्ट अगला आठवां क्वेश्चन है, इसरो के पीएसएलवी पर लॉन्च किया जाने वाला प्रोबा थ्री मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी से जुड़ा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, इसरो के पीएसएलवी पर लॉन्च किया जाने वाला प्रोबो थ्री मिशन है जो ईएसए यानी यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी से जुड़ा हुआ एक मिशन है। और दोस्तों आपको बता दें कि यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का प्रोबो थ्री मिशन है जो साल 2024 में इसरो के पीएसएलवी पर लॉन्च किया जाएगा। इसके दो उपग्रह सूर्य के धुंधले कोरोना और आसपास के वातावरण का अध्ययन करेंगे। और ये 340 ग्राम के अंतरिक्ष यान को पीएसएलवी द्वारा 19.7 घंटों की कक्षीय अवधि के साथ पृथ्वी की उच्च कक्षा में तैनात किया जाएगा। किसके द्वारा? इसरो के पीएसएलवी पर किया जाएगा। और ये किसके किससे जुड़ा हुआ है? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी यानी ईएसए से। तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए बी है वो सही जवाब हो जाएगा। यानी प्रोबो थ्री मिशन है जो ईएसए यानी यूरोपीय अंतरिक्ष यूरोपीय स्पेस एजेंसी से जुड़ा हुआ एक मिशन है। नेक्स्ट अगला नौवां क्वेश्चन है, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना राजस्थान में वर्धा में किस वर्ष की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना है जो वर्धा में साल 1919 में अर्जुन लाल सेठी, केसरी सिंह बैरट और विजय सिंह पथिक ने की थी। और दोस्तों राजस्थान सेवा संघ का जो उद्देश्य है वो जनता में राजनीतिक चेतना जगाना और उनकी कठिनाइयों को दूर करना तथा प्रसिद्ध शिकायतों का निवारण करना था। अगर दोस्तों ऐसे पूछा कि राजस्थान सेवा संघ का मुख्य उद्देश्य क्या था, तो था जनता में राजनीतिक चेतना को जगाना और उनकी कठिनाइयों को दूर करना तथा प्रसिद्ध शिकायतों का निवारण करना ही राजस्थान सेवा संघ का मुख्य उद्देश्य था, जिसकी स्थापना जो साल 1919 के में वर्धा में अर्जुन लाल सेठी, केसरी सिंह बारहठ और विजय सिंह पथिक ने की थी। तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए है वो सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट अगला दसवां क्वेश्चन है, किसे भारतीय रिजर्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, नीरज निगम है, जिसको हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के तत्काल प्रभाव से कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है। किसको? नीरज निगम को। इससे पहले निगम है जो भोपाल में स्थित आरबीआई के क्षेत्रीय कार्यकाल में निदेशक थे, जो अपने रोल में वह उपभोक्ता, शिक्षा एवं संरक्षण समेत चार विभागों में कमान संभालेंगे जो वर्तमान में। तो हाल ही में किसे बनाए गए हैं भारतीय रिजर्व बैंक के कार्यकारी निर्देशक? नीरज निगम को।
नेक्स्ट अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान की कुल स्थापित विद्युत क्षमता कितनी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, राजस्थान में कुल स्थापित विद्युत क्षमता है जो 32.5 गीगावाट की बिजली क्षमता है। कितनी है राजस्थान की कुल विद्युत क्षमता? 32.5 गीगावाट। अगला नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, इसरो ने रियूजेबल लॉन्च व्हीकल की सफल टेस्टिंग डीआरडीओ और किसके सहयोग के साथ किया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने reusable launch vehicle autonomous landing mission का सफल परीक्षण किया है और इस मिशन को डीआरडीओ और इंडियन एयरफोर्स की मदद से पूरा किया है। और इस मिशन की टेस्टिंग है जो aeronautic test range Chitradurga Karnataka से की गई है। तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी है वो सही जवाब हो जाएगा। यानी इसरो ने रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल की सफल टेस्टिंग है वो डीआरडीओ और इंडियन एयरफोर्स के सहयोग से किया था। नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में जनवरी 2023 राजस्थान के कितने व्यक्तियों को पद्मश्री सम्मान दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, हाल ही में जनवरी 2023 में राजस्थान के चार व्यक्तियों को पद्मश्री सम्मान दिए जाने की घोषणा की गई थी। अगला चौदह क्वेश्चन है, हाल ही में जनवरी 2023 को प्रधानमंत्री द्वारा राजस्थान के किस परमवीर चक्र विजेता के नाम पर अंडमान निकोबार के एक द्वीप का नामांकन किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, मेजर शैतान सिंह के नाम पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अंडमान निकोबार पर एक द्वीप का नामांकन किया है। किस परमवीर चक्र विजेता के नाम पर? मेजर शैतान सिंह के नाम पर। नेक्स्ट पंद्रहवा क्वेश्चन है, बंदियों को रोजगार से जोड़ने की पहल के तहत किस केंद्रीय कारागार परिसर में पेट्रोल पंप आशाएं द फिलिंग स्टेशन का शिलान्यास किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, बंदियों को रोजगार से जोड़ने की पहल के तहत अलवर केंद्रीय कारागार परिसर में पेट्रोल पंप आशाएं द फिलिंग स्टेशन का शिलान्यास किया गया है। किस कारागार परिसर में? अलवर केंद्रीय कारागार परिसर में। अगला सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में जनवरी 2023 में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का कौन सा उर्स शुरू हुआ है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है डी, हाल ही में जनवरी 2023 में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का 811वां उर्स है वो शुरू हुआ है। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स किस जिले में भरता है ये आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। और दोस्तों आपको बता दें कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स को शुरू है वो फखरुद्दीन गौरी ने शुरू किया था। किसने किया था? फखरुद्दीन गौरी हैं जिन्होंने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का इस उर्स को शुरू किया था।
अगला सत्रहवां क्वेश्चन है, देश का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बने हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, देवेंद्र झाझरिया हैं जो देश का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट प्लेयर बने हैं। कौन है? देवेंद्र झाझरिया। और दोस्तों देवेंद्र झाझरिया हैं जो राजस्थान के शेखावटी क्षेत्र चुरू जिले का रहने वाला है। और देवेंद्र झाझरिया जिन्होंने साल 2020 में भारत के लिए टोक्यो ओलंपिक में तीसरा रजत पदक जीतने वाले खिलाड़ी भी थे। नेक्स्ट अठारहवां क्वेश्चन है, उदयपुर जिले में निम्न में से कौन सा बांध स्थित नहीं है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, अजीत सागर बांध है जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित नहीं है, जबकि अजीत सागर बांध है जो राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। किस जिले में? झुंझुनू जिले में। जबकि स्वरूप सागर, उदय सागर और सोम कादगर बांध है जो राजस्थान के तीनों उदयपुर जिले में स्थित हैं। अगला नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रथम भालू अभ्यारण्य कहाँ विकसित किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी सुंधा माता जालोर जिले में राजस्थान का प्रथम भालू अभ्यारण्य है वो विकसित किया गया है। और कब किया गया है? ये राजस्थान सरकार के द्वारा 20 जुलाई 2010 को इस भालू अभ्यारण्य को स्थापित किया गया था। और दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान राज्य का ये पहला और देश का चौथा भालू अभ्यारण्य या भालू संरक्षण रिजर्व क्षेत्र है जो राजस्थान के जालोर जिले में स्थित है। नेक्स्ट बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन कब और कहां किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन है जो साल 1999 में जयपुर में किया गया था। और वर्तमान में राजस्थान राज राज्य महिला आयोग की जो अध्यक्ष हैं वो हैं रेहाना रियाज चिश्ती। कौन है? रेहाना रियाज चिश्ती हैं जो राजस्थान राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट अगला इक्कीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के किन जिलों में जुरासिक युग की चट्टानें पाई जाती हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, राजस्थान के जैसलमेर और बाड़मेर जिले में जुरासिक युग की चट्टानें हैं वो पाई जाती हैं। किन जिलों में? जैसलमेर और बाड़मेर जिले में। नेक्स्ट बाईसवां क्वेश्चन है, थार मरुस्थल उत्पत्ति का सबसे प्रभावशाली कारण क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, थार मरुस्थल उत्पत्ति का सबसे प्रभावशाली कारण है वो शुष्कता में वृद्धि यानी सूखापन की वृद्धि के कारण ही थार मरुस्थल की उत्पत्ति का सबसे प्रभावशाली कारण माना जाता है।
नेक्स्ट अगला तेईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में किस जाति के लोग दशहरे के त्यौहार पर हथियारों की पूजा करते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, राजस्थान के राजपूत जाति के लोग हैं जो दशहरे के त्यौहार पर हथियारों की पूजा करते हैं। जबकि हाड़ा जाति के राजपूत हैं जो दशहरे के त्यौहार पर खेजड़ी वृक्ष की पूजा करते हैं। इसी प्रकार नेक्स्ट चौबीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक के काल को मेवाड़ चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, में महाराणा जगत सिंह प्रथम है जिसके शासन के काल को मेवाड़ चित्रकाल का स्वर्ण काल माना जाता है। किसके के शासन के काल को? महाराणा जगत सिंह प्रथम के काल को। अगला नेक्स्ट पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान की किस झील को शुष्क मरुस्थल का सुंदर उद्यान के नाम से भी जाना जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, कोलाई झील जो राजस्थान के बीकानेर जिले में स्थित है, उस झील को राजस्थान की शुष्क मरुस्थल का सुंदर उद्यान के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये थे 25 राजस्थान जीके और करंट अफेयर सहित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को पहली बार आए तो चैनल को भी जरूर Subscribe करें। और दोस्तों अब इस वीडियो के अंत में एक अभ्यास सवाल है जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है। तो आज का अभ्यास क्वेश्चन है, जवाहर सागर बांध किस वर्ष में निर्मित पिकअप बांध है? तो ऑप्शन है 1990, 1997, 1972 या 1912। इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।